दिल्ली-एनसीआर में अक्टूबर के महीने में गर्मी रिकॉर्ड तोड़ रही है। पिछले 24 घंटे के दौरान आपको जानकर हैरानी होगी कि दिल्ली का अधिकतम तापमान 36 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। सबसे ज़्यादा गर्म गुरुवार को दिल्ली-एनसीआर रहा। अक्टूबर के महीने के इतने ज़्यादा गर्म होने की वजह से मौसम केंद्र की चिंताएँ लगातार बढ़ती जा रही हैं। अभी तक सुबह के वक्त लोगों को हल्की ठंडी का एहसास होने लगा था, लेकिन अब सुबह से ही अधिकतम तापमान लगातार बढ़ रहा है। मौसम केंद्र के वरिष्ठ मौसम वैज्ञानिक मोहम्मद दानिश और सोमा सेन रॉय के मुताबिक आज यानी शुक्रवार को दिल्ली-एनसीआर का अधिकतम तापमान 35 डिग्री सेल्सियस, जबकि न्यूनतम तापमान भी 20 डिग्री सेल्सियस तक जाने का पूर्वानुमान है। अभी तक पिछले एक हफ़्ते में दिल्ली-एनसीआर का न्यूनतम तापमान 17 से 18 डिग्री सेल्सियस तक पहुँच गया था, जिस वजह से यह अनुमान लगाया जा रहा था कि रात का तापमान अभी और गिरेगा और रात में लोगों को सर्दी का एहसास होगा। लेकिन अब रात का तापमान भी आज यानी शुक्रवार को 17 से 18 नहीं, बल्कि पूरे 20 डिग्री सेल्सियस तक रहने का पूर्वानुमान मौसम केंद्र ने जारी किया है। और 20 अक्टूबर तक मौसम इसी तरह बना रहने का भी पूर्वानुमान मौसम केंद्र ने जारी किया है। यानी 20 से लेकर 23 अक्टूबर तक अभी फ़िलहाल मौसम एकदम साफ़ रहेगा। अधिकतम और न्यूनतम तापमान में इसी तरह बढ़ोतरी होती रहेगी और एक दो दिनों में हल्की गिरावट भी होती रहेगी। यानी मौसम केंद्र के मुताबिक तापमान में गिरावट और उतार चढ़ाव होते रहेंगे। लेकिन फ़िलहाल अक्टूबर के महीने में सर्दी ना पड़ना ये मौसम विभाग के लिए सबसे बड़ी चिंता का विषय बन गया है, जिसको लेकर मौसम केंद्र लगातार मॉनिटरिंग कर रहा है। यही वजह है कि मौसम केंद्र की वरिष्ठ वैज्ञानिक सोमा सेन रॉय और मोहम्मद दानिश अभी तक दिल्ली-एनसीआर में कब तक दस्तक देगी सर्दी, इसका कोई भी ग्राफ साफ़ नहीं कर रहे हैं। मौसम वैज्ञानिक मोहम्मद दानिश के मुताबिक फ़िलहाल 25 अक्टूबर तक अभी कुछ नहीं कहा जा सकता। 25 अक्टूबर के बाद अगर तापमान में गिरावट हुई, तब मौसम केंद्र इसका अंदाज़ा लगाएगा कि सर्दी कब तक दस्तक देगी। लेकिन अभी फ़िलहाल मौसम जैसा है, ऐसा ही बना रहेगा, इसमें कोई भी बदलाव नहीं होंगे। तापमान में सिर्फ़ उतार चढ़ाव होते रहेंगे। फ़िलहाल दिल्ली वासियों को अभी अक्टूबर के महीने में भी गर्मी का ही सामना करना पड़ सकता है। दिल्ली से अंजलि सिंह राजपूत की रिपोर्ट, local18.